हाँ, तो CET 10+2 के लिए एक रामबाण साबित होगा आज का ये सेशन। बहुत ही गजब का सेशन है, बड़े ही ध्यान से सुनना है। और जिसको अब भी डर लग रहा है या फिर अब भी प्रिपरेशन नहीं है और ये चाहता है कि मैं CET को पास करूं, क्योंकि करना बहुत ज़रूरी है। CET 10+2 को पास करना उन लोगों के लिए भी ज़रूरी है जो 10+2 के लिए ही काबिल है, मतलब अभी ट्वेल्थ पास ही है या ट्वेल्थ का एग्जाम, और एक वो जिनका ग्रेजुएशन लेवल वाला CET बड़ी बड़ी क्लासें लेने की वजह से उनमें से पेपर आया नहीं और बिगड़ गया हो, तो उनके लिए भी फ़ायदा है। ठीक है, उनको ग्रेजुएशन लेवल वालों को CET 10+2 हर हाल में पास करना है, हर हाल में। ठीक है, क्योंकि 3-4 साल वैलिडिटी होने वाली है, क्या पता नेक्स्ट CET कब आए, बीच में डिस्टर्बेंस हो सकता है, इसलिए इसको निकालो, हर हाल में निकालो। नेगेटिव मार्किंग है नहीं, मात्र 40% चाहिए। लेवल थोड़ा आएगा हल्का, 12वीं तक का लेवल होगा, फैक्ट ज़्यादा पूछेंगे, गोट के पी जाना, सारे प्रश्न करके आना है, ऐसी कोई बात नहीं। लेकिन करना क्या होता है उसके लिए, रणनीति थोड़ी Smart होनी चाहिए, थोड़ा तरीका कुछ अलग होना चाहिए, भीड़ से हटके होना चाहिए, बात यह है। ठीक है, और पढ़ाई की जो अहमियत जानता हो, जो पढ़ाई की कीमत जानता हो, उसको मैं एक बात बता दूं कि पढ़ाई की कीमत अगर आपको जाननी है तो पढ़ाई की कीमत उस बच्चे से पूछें जो 22-23 साल का हो गया है या 24 साल का हो गया है, लेकिन अभी भी पेन कॉपी अपने घर वालों से मांगता है, फिर घर वालों पर निर्भर है। तो ये बड़ी एक दुख भरी बात है कि आप इतने उम्र के हो गए हैं, क्योंकि इसमें तो 18 साल के बाद में आप आराम से पेपर दे सकते हो। तो अपने आप को मैच्योर बनाओ, हो गए चुक हो चुके हो तो काबिल बनाओ। 22 23 24 साल में आपको कामयाबी मिल जानी चाहिए, कहीं ना कहीं से इनकम ऑफ सोर्स हो जाना चाहिए, क्योंकि अट्ठारह अट्ठारह साल के होने का मतलब है 12वीं पास, 12वीं पास के बाद में खूब वैकेंसी आती है, तो आपको हो जाना चाहिए 20 साल 22 23 साल तक। अगर 23 24 साल में भी पेरेंट्स को कि मुझे नोटबुक चाहिए, मुझे पेन चाहिए, ये चाहिए, अगर मांगते हो तो फिर आप सोचो इतना निकम्मे क्यों हैं आप, क्या कर नहीं सकते आप कुछ? तो बिल्कुल कर सकते हो, रात दिन एक कर दो। ऐसी क्या चीज़ हासिल नहीं किया जा सकता बताओ? क्या आपने कभी, मैं आपको कुछ 2-3 एग्जाम्पल देता हूँ, क्या आपने कभी ये सुना है, सुना ही होगा ऑफ कोर्स, कि जिसका एक्सीडेंट हो गया, रोड एक्सीडेंट हो गया, लेकिन साइकिल के अंदर, साइकिलिंग में गोल्ड मेडलिस्ट जीत लिया, गोल्ड मेडल जीत लिया, बताओ, जबकि पूरा शरीर अपंग सा हो गया, बट साइकिल में आपको पता है हाथ पैर सब चाहिए, कहां से आए, आर्टिफिशियल लगाए, क्या करा, फिर भी गोल्ड मेडल जीत लिया। आपने ये भी सुना होगा कि किसी की एक टांग नहीं है, लेकिन ऊंची कूद के अंदर गोल्ड मेडल जीत लिया। बड़ी बड़ी ऊंची कूद, 8 8 10 10 12 12 फीट ऊंची कूद कूद जाता है, बोले 8 फीट 6 फीट 5 फीट, बताओ, एक टांग नहीं, जबकि दोनों पैर का संतुलन बिना कैसे कूदा होगा।
फिर फिर आपने ये भी सुना होगा कि एक बंदा है जिसके हा, मतलब हाथों में या फिर एक हाथ या एक पैर ऐसा नहीं है, फिर भी वो इतना डेढ़ सौ किलो दो सौ किलो वेट उठा लेता है, जबकि पैर नहीं है दोनों। तो मतलब दोनों पैर के हुए बिना वेट उठा लेता है, तो कैसे किया उसने पॉसिबल? तो जब ऐसे लोग सब कुछ कर सकते हैं तो आप क्यों नहीं कर सकते? अपने आप पर भरोसा रखें, जैसी आप सोच रखेंगे वो स्थिति आप पाओगे, तय है। हमेशा लाइफ में ध्यान रखें कि जैसी आप सोच रखोगे वैसी स्थिति आपको मिलेगी। इसलिए सोच ऐसी रखो जो स्थिति आप अपने आप को जो स्थिति में आप पाना चाहते हो या जिस स्थिति में आप रहना चाहते हो, हमेशा सोच भी वैसी रखो। आपके मन में है कि मेरे पास में एक फॉर्च्यूनर गाड़ी होनी चाहिए, बड़ी गाड़ी होनी चाहिए, बड़ा बंगला होना चाहिए, सोच ऐसी है तो फिर उसके पीछे मुड़ के देखो कि ये कब होगा, जब इनकम ऑफ सोर्स इतना होगा, समझ गए, कामयाब होंगे तब वो सारे सपने पूरे होंगे। तो मेहनत करो, ऐसी कोई बात नहीं है क्या चीज़ इंपॉसिबल है। स्टार्टिंग में सबको लगता है क्या करूं क्या करूं क्या करूं, लेकिन एक दिन ऐसा आता है कि वाह हो गया, हो जाएगा, ठीक है। तो 20 दिन में अपन कैसे लाएं और मैं आपके लिए क्या करूंगा उसका आपको ज़रूर ध्यान रखना है। देखो ऐसा है कि ये थोड़ा मैं मैंने हिसाब से Time Table आपको दिया है, पाबंदी नहीं है, आप अपने हिसाब से पढ़ सकते हो। ये फुल डे प्लान है, full day study time table strategy है आपकी। सुबह भाई कम से कम 6 बजे तो उठ ही जाना चाहिए, चाहे रात की 1 बजे सोए हो तो भी 6 उठना है, 2 सोए तो भी 6 उठना, मैं खुद उठता हूँ। तो मॉर्निंग में 6 बजे उठना है, 6 से 9 एक स्लॉट मारना है 3 घंटे का। हालांकि 3 घंटे पूरे नहीं पढ़ पाओगे, लास्ट आपको 2.5 घंटे इसके अंदर पढ़ ही लेना है कम से कम, क्योंकि 5 10 15 मिनट की चाय पानी, थोड़ी ब्रेक पानी के लिए रेस्ट हो ही जाता है, मतलब 30 मिनट खर्च हो जाएगी यहाँ पर। एक स्लॉट मारो फिर बीच में 9 से 12 का, ठीक है, 9 से 12 का स्लॉट ढाई ढाई 5 घंटे वैसे होने को तो 6 घंटे हो गए, लेकिन 5 घंटे आपने अगर ये ढंग से जी लिए, इसमें अगर आपकी कोई ऑनलाइन क्लास भी है अपनी यहाँ पर भी तो भी ले लो, क्योंकि वो पढ़ाई हो रही है उसके अंदर। मैंने अभी जैसे आपके 2 लाइव रखे तो दोनों में आपको हाथों हाथ याद करवा दिया, झीलें याद करवा दिया आपको, सिंचाई परियोजना याद करवा दिया आपको, तो ऐसे याद हो रहा है तो वो क्लास में वो आप इसमें Time Table में जोड़ सकते हो। तो ऐसा पढ़ो, उसके बाद में थोड़ी रेस्ट का रेस्ट कर लो, खाना भी खा लो, खाना लिमिट का खाना है, ज़्यादा नहीं है ना, गिन के खाना, नोट चिन के। तो रेस्ट कर सकते हो बीच में थोड़ी सी, मतलब आप घंटे भर सो जाओ तो बढ़िया है, जबकि हो जाए आधे घंटे एक पौन घंटे की, बढ़िया है, थोड़ी रेस्ट वॉक कर लिया। 2 बजे वापस लग जाओ, ठीक है, 2 बजे से 5 बजे का बड़ा स्लॉट मारो 3 घंटे का फिर से, और फिर 5 से 8 का मारो, यानी कि कुल मिला के ढाई ढाई मैं यहाँ से निकाल लेता हूँ, 2.5 घंटे ये निकल गए और 2.5 घंटे ये निकल गए, यानी कि 5 और 5 10 घंटे की पढ़ाई होगी। फिर आपको 8 बजे बाद में थोड़ा रेस्ट और खाना वाना खाना है, ये करना है। 9 बजे फिर अपन आ जाएंगे भाई ऐतिहासिक सीरीज बड़ी सी लेके, जिसमें फुल कोर्स रिवीजन अपना हो रहा है, डेली क्लास चलेगी, डेली बताओ, डेढ़ डेढ़ सौ प्रश्न, दो दो सौ प्रश्न, सौ सौ प्रश्न आपके लिए लेके आ रहा हूँ। जबरदस्त तरीके से मल्टीप्लाई बाय फाइव कर लो, हज़ार हज़ार, आठ आठ सौ, छह सौ छह सौ प्रश्न एक साथ तैयार होना है। ये डेली क्लास लग रहेगी, दो घंटे की क्लास होगी, कभी ढाई घंटे की भी हो सकती है, हालांकि एक दिन तो पौने तीन की भी होगी, तो होती रहेगी ढाई तीन घंटे की। इसको लेके सोना है, चाहे ग्यारह बजे, चाहे साढ़े ग्यारह बजे, चाहे बारह बजे, ठीक है ना। और इधर करनी है पढ़ाई। अब आप ये कह रहे होंगे कि सर ये दस घंटे पढ़ लेंगे, लेकिन हमारे पास में टॉपिक की कमी है थोड़ी, चिंता नहीं करें, सॉल्यूशन कर दिया है मैंने आपके लिए। पहले वो देखो मैं क्या करना चाह रहा हूँ, MVCLASSES 2.0 जिसके ऊपर आज ही मैंने दो लाइव रखे, इसमें अपन ने इंडियन पॉलिटी तो कर ली कंप्लीट, हो जाओ शुरू, हो जाओ शुरू, पूरी कंप्लीट करवा दी मैंने CET 10+2 की। इंडियन ज्योग्राफी के दो तीन टॉपिक करवा दिए, कल की डेट में कंप्लीट, कल कंप्लीट, कल की डेट में इंडियन ज्योग्राफी कंप्लीट मिल जाएगी आपको, चाहे मुझे दो लाइव लेना पड़े, चाहे एक लाइव लेना पड़े। बांध वगैरह, नदियां करा दी, बांध करवा दिए, ये चीज़ें तो करवा दी आपको, ठीक है ना। भौतिक प्रदेश वाले टॉपिक एक वन शॉट रखेंगे, डेढ़ दो घंटे का होगा जितना हो जाएगा, कंप्लीट है, दोनों कंप्लीट हो गई। हिंदी व्याकरण के सभी टॉपिक कंप्लीट है MVCLASSES 2.0 पर। बस वो जो टॉपिक बचे हैं आपके विलोम शब्द, पर्यायवाची, अनेकार्थक, एकार्थक जो भी है, वो पर डे क्लास कल से स्टार्ट है। डेली का एक टॉपिक दूंगा जिसमें सिलेक्टेड होंगे, जैसे 150 विलोम शब्द हो गए, अगले दिन 150 लो, लोकोक्ति मुहावरे हो गए, सिलेक्टेड, उन्हीं को पढ़ना है। पढ़ना कैसे है, जब भी मौका मिले, रटना नहीं है, सिर्फ पढ़ना है। पढ़ो पढ़ो पढ़ो। एग्जाम से पहले पहले ऐसा है कि 20-20 बार पढ़ दो, 20-20 टाइम्स पढ़ दो। और हिंदी का फुल कोर्स का लाइव टेस्ट, जैसे आज हिंदी का टेस्ट रखा अपने आज शाम को, आज हिंदी अपने आप को आंखों देखें, 12-13 प्रश्न आ रहे हैं हिंदी से, 12-13 प्रश्न हिंदी अकेले से आ रहा है। तो आज शाम को लाइव टेस्ट में हिंदी में छोड़ देना, हिंदी बहुत ईजी है, आज हिंदी कंप्लीट करनी है, लाइव टेस्ट होगा शाम को, जरूर जुड़ना। ये सब हो गया है। बाकी सुनो मेरी बात, बाकी जैसे ये इंग्लिश है, कंप्यूटर है, साइंस है, मैथ्स है, रीजनिंग और Rajasthan GK, तो मैं एक काम कर रहा हूं आपके Rajasthan GK में अभी मैंने ज्योग्राफी कंप्लीट करने का ठान लिया है। दो दिन के अंदर ज्योग्राफी खत्म हो जाएगी, बस दो ही दिन में राजस्थान ज्योग्राफी खत्म हो जाएगी। झीलें पढ़ ली, राजस्थान की झीलें पढ़ लिए, बांध पढ़ लिए, आपके अभी टॉपिक सिंचाई परियोजना पढ़ ली, ये टॉपिक तो पढ़ ही लिए। कल देखो, कल जल और मृदा पढ़ ली, मृदा पढ़ ली, कल जलवायु पढ़ लेंगे, ठीक है, कल जलवायु पढ़ लेंगे, परिवहन या पर्यटन में से कौन सा रहा है वो टॉपिक पढ़ लेंगे, दो टॉपिक तीन टॉपिक कल कर लेंगे, ज्योग्राफी खत्म कर देंगे, पॉलिटी खत्म कर देंगे, जल्दी जल्दी कर देंगे। ये सब टॉपिक वाली क्लास इस 2.0 पर सभी टॉपिकों की थ्योरी क्लास चलाऊंगा MVCLASSES 2.0 पर पर डे तीन टॉपिक, हालांकि दो आज कर दिए, तीसरा की सोच रहा हूं कि टाइम रहा तो बना तीन टॉपिक पर डे।
तीन टॉपिक पर डे खत्म करेंगे डेली, वो किसी न किसी सब्जेक्ट का होगा। तो सिर्फ मेरे साथ पढ़ लो आप, आराम से पढ़ो, कहीं से कोर्स वोर्स खरीद के खरीद के घर वालों के पैसे मत लगाओ, खरीदोगे तो भी यहीं पढ़ोगे पछताओगे, ये मेरी गारंटी है, आज तक का रिकॉर्ड है। तो ये ध्यान रखना, ये कोर्स कर लेंगे अपन। अब Rajasthan GK हो गया, हम बात करता हूँ इंग्लिश की। इंग्लिश में एक तो बड़ा कैप्सूल अपलोड करने वाला हूँ, थोड़ी सी कसर रह गई। इसके साथ में आपको क्या करना है कि लेटर मैंने पढ़ा दिया, लेटर को गोट दो, लेटर गोट दो, क्योंकि लेटर का मैंने लाइव टेस्ट भी ले लिया, हर बच्चे बच्चे को लेटर आना चाहिए, टू पॉइंट पर करा रखा है। और एक आएगा पैसेज का वीडियो अलग से, पहले इन दो को पढ़ो, इन दो को तो पढ़ो ही पढ़ो, क्योंकि पैसेज से तीन से चार प्रश्न आते हैं पैसेज में, एक साथ तैयार हो गए, लेटर से दो प्रश्न तैयार हो गए, बाकी पाँच सात आठ प्रश्न कैप्सूल से तैयार हो जाएंगे, tense, active, passive, direct, indirect सब उसमें चेप दूंगा, ठीक है। कंप्यूटर में क्या है, सिर्फ एम एस वर्ड बचा है, तो सब बच्चों की डिमांड थी कि नहीं सर एम एस वर्ड की भी आप थ्योरी कराओ, तो ठीक है, फिर आपकी मान ली मैंने। एम एस वर्ड की थ्योरी वाली क्लास जल्दी आने वाली है, थ्योरी वाली क्लास एक दो दिन के अंदर अंदर अपलोड कर देंगे। तो M S computer finish, computer भी फिनिश होने वाला है अपना, इसी में लिख लो भले आप, देखो यहाँ पर कंप्यूटर भी लिख सकते हो, हिंदी व्याकरण फिनिश, कंप्यूटर फिनिश, यहाँ पर देख लो कंप्यूटर फिनिश हो जाएगा अपना, ठीक है ना। इतना सारा कंटेंट है, पढ़ो पर डे, तैयारी हो जाएगी। साइंस में टॉपिक थोड़े बच रहे हैं, खास खास जल्दी से करेंगे। मैथ्स, रीजनिंग, करंट, इन तीनों के तो वन शॉट ही रखेंगे, वन शॉट है, ढाई ढाई तीन तीन घंटे का एक बड़ा कैप्सूल टाइप रख देंगे, एक एक क्लास और सीधा लाइव टेस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है ना। एक एक बार तो तीनों की एक एक क्लास रखेंगे, एक एक क्लास वन शॉट, एक एक क्लास फुल कोर्स की, उसके बाद में जो एमसीक्यूज वाले जो फुल कोर्स चला रहे हैं अपन, वो फिर और हो जाएगी, ठीक है। ऐसा ही साइंस का शायद दो तीन टॉपिक तो कराऊंगा, उसके बाद पूरा मिला के सिलेक्टेड वन शॉट, ठीक है। तो ये सब मैं करने वाला हूं आपके लिए, हो जाएगा आपका एग्जाम। तो उसके बाद में बीएसटीसी और REET 2025 का नया बिल्कुल फ्रेश बैच स्टार्ट करेंगे 25 अक्टूबर से, क्योंकि 24 तक आपके पेपर चलेंगे, वो चलेगा MV CLASSES के ऊपर। REET और बीएसटीसी का बिल्कुल सेपरेट बैच। हालांकि अभी जो भी क्लासेस MV CLASSES पर हो रही है वो बीएसटीसी और REET के लिए रामबाण साबित होगी, क्योंकि जबरदस्त चीज है, कंप्लीट रिवीजन हो रहा है, आपको धार तेज होगी। और पशु परिचर हालांकि भी चल रही है, खूब सारे टॉपिक पशु परिचर में जो है वो CET में भी है, तो साथ साथ में तैयारी चल रही है, फिर भी वो होगी MV CLASSES 2.0 पर 25 तारीख से आपके बचे हुए थ्योरी के टॉपिक जबरदस्त तरीके से पूरे कराऊंगा और एमसीक्यू सीरीज स्टार्ट कर दूंगा 25 तारीख से सेपरेट पशु परिचर की। हालांकि अभी जो जो हो रहे हैं CET के साथ में वो करते जाओ, ये अपन करने वाले हैं।
तो ये कुछ प्लान है भाई, कैसा लगा ज़रूर कमेंट करना। मेरे हिसाब से दिन रात एक कर दो, और ये मेरी गारंटी है, मैं मना नहीं करता, कहीं से भी कोर्स खरीदो, कहीं से भी पढ़ो, खुला मंच है आपके लिए, कोई दिक्कत नहीं है। गारंटी है मेरी कि ऐसा कंटेंट मिल जाए तो बताना, क्योंकि सारा कंटेंट ट्रिक बेस्ड है। खूब सारे बच्चे कहते हैं सर ट्रिक क्यों, आपका कंटेंट तो चुरा रहे हैं जो चुरा रहे हैं, बट ट्रिकें भी चुरा रहे हैं, तो कोई बात नहीं, खोने तो भला, आप ही लोग पढ़ने वाले हो, लेकिन मज़ा आ जाएगा, ये मेरी गारंटी है। विश्वास रखें, दिन रात एक करें, और हर हाल में जो इवनिंग की जो डेली क्लास चल रही है, इवनिंग वाली, इवनिंग की जो डेली क्लास चल रही है अपने 9 बजे, नाइन पी एम, कभी साढ़े आठ पी एम है ना, कभी कभी साढ़े आठ भी हो जाती है, कभी कभी 8 भी कर लूँगा भाई, इसमें थोड़ा आगे पीछे आपको एडजस्ट करना है। ये अपने MVCLASSES पर चल रही है, इसको तो एक दिन ही मिस मत कर देना, ये बहुत कुछ है, हर सब्जेक्ट की चार चार पाँच पाँच करने वाला हूँ, फुल कोर्स जिसमें अपने एग्जाम जैसे प्रश्न है हूबहू और टॉपिक वाइज। तो कहने का मतलब ये है कि टॉपिक कंप्लीट कराऊंगा MVCLASSES 2.0 पर, और प्रश्नों की प्रैक्टिस कराऊंगा MVCLASSES पर। ये फाइनल जवाब ये है, किसके लिए? CET 10+2 के लिए। गारंटी है 40% नहीं, अस्सी सात सत्तर परसेंट लेके आओगे, ये मेरा वादा है। लेकिन मैं जो जो पढ़ाऊं सारा पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। और 20 दिन दिन रात एक कर दो, जितना अपने आप को तपा सकते हो तपाओ, जितना रगड़ सकते हो रगड़ाई अच्छी होनी चाहिए, जितनी ज़्यादा धार तेज होगी, ठीक है। तो ये चीज़, बाकी सभी को best wishes, best of luck, आपके पेपर बहुत अच्छा होगा। लेकिन एक ही बात है, खुद पर विश्वास रखना है। जब खुद पर धैर्य नहीं है, खुद पर यकीन नहीं है, तो राजस्थानी भाषा में एक कहावत है कि मन, ए, मतलब कि जो रोता रोता जाता है वो मरे हुए के शगुन लेके आता है, ठीक है ना। इसलिए हमेशा मन के हारे हारे, मन के जीते जीत है। हमेशा बिल्कुल अपने ऊपर भरोसा रखो कि यस 40 क्या मैं तो 60 बना लूँगा, इसमें क्या दिक्कत है, क्या नहीं कर सकता मैं, सब कुछ कर सकता हूँ। तो I can वाली बात है, I can I will, इसको हमेशा फॉलो करें और ज़बरदस्त तरीके से अपन इस चीज़ को कंप्लीट करेंगे। लेकिन मेरे से ज़्यादा जज्बा और हिम्मत आप में होनी चाहिए। और सबसे मेरा वापस वही मेन फैक्टर है टीएम, टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है। पर डे 6 बजे उठ के शाम को 11 बजे तक नहीं पढ़े तो फिर कुछ भी नहीं रखा है। ये आपको हर हालत में करना ही पड़ेगा, चाहे कितना भी इंपॉर्टेंट काम क्यों ना आ जाए। 20 दिन सबको अवॉइड करो, कहते हैं ना गायब हो जाओ, पता नहीं चलना चाहिए कि आज आजकल वो कहाँ रहते हैं, ऐसे गायब हो जाओ, ठीक है। तो टाइम मैनेजमेंट का ध्यान रखें, अपने आप पर विश्वास रखें। सभी को अगेन बेस्ट विशेस, बहुत अच्छे पेपर होंगे, सभी हो जाओगे पास, ठीक है। क्लासें टाइम पर लेते रहें, ठीक है। फिर ओके।